दोस्तों Realme अपने C series के smartphone C53 में एक और choice आपके लेके आ गया है इससे पहले Realme C53 में आपको दो ही वेरेंट मिलते थे 4GB 128GB वेरेंट जो कि आपको 99999 रुपे का मिलता था इसके बाद दूसरा वेरेंट था 6GB 64GB वेरेंट जो कि 109999 रुपे का था और अब आ गया है दोस्तों 6 GB 128GB वेरेंट जो आपको मिलेगा 119999 रुपे का और बैंक ओफर का यूज़ करते हैं तो 1000 रुपे का डिसकाउंट भी आपको इसमें मिल जाता है तो सब कुछ लगबग सैमी रखा गया है तो फ्रेंड्स देखते हैं इस वीडियो में इस नए स्मार्ट फॉन में क्या-क्या चैन्जिस हमें देखने को बिलते हैं तो बने रहे हैं मेरे साथ वीडियो में चैनल पर आयो फॉस्ट राइम सब्सक्राइब जरूर कर दीजे क्योंकि ऐसी वीडियो मैं रेगुलर आपके लिए आप लाता रहता हूं तो बॉक्स ऐसी उपन करूँगे तो एक मिनी बॉक् स्कुल की स्टाइट गाइट यूजर मैन्वल और फॉन को सुरक्षा प्रदान करने के लिए एक फ्लेक्सिवल ट्रांसपेरेंट सिलीकन का टीप्यू केस मिल जाता है जो की काफी सॉप्ट है थोड़ा सा ब्लैकिस आपको कवर मिलता है इसके बाद रखा हुआ मिलेगा स्म वेका मुबैल और यहां 18 वोट का चार्जर यह ना इंसापी नहीं चलेगी इसके बाद टाइप सी वेस्पी केविल मिल जाती है लेंद और क्वाल्टी केविल की बढ़िया मिल जाती है हम आते हैं डेरेक स्मार्ट फॉन पर रहें पर रहें पर से आजात करते हैं यह निकल अगर आप विदाउट स्क्रेच गार्ट कुछ दिन मुबैल को यूज करते हो तो इस पर स्क्रेच बहुत जल्द आ जाते हैं इसलिए हमेशा एक स्क्रेच गार्ट तुरंद लगा लीजिए दोस्तों जब नया स्मार्ट फॉन फर्चेस करते हैं तो बैक पैनल आपको और वो धूल साप साप दिखती है उपर कैमरा के आसपास तो बहुत ही ज़्यादा धूल लग जाती है इसमें आपको मिलता है मीन कैमरा 108 मेगा विक्सल का दूसरा एक सपोर्टर सहाएक कैमरा दिया गया है जो कि यूजलेस होता है ये ना भी होता दोस्तों फिर भी कैमरा उतने ही किलेटी देता जितना देना चाहिए तो इसे हटा भी नहीं सकते दोस्तों क्योंकि फॉन का जो लूक है वो काफी खराब हो जाएगा फ्रंट में आपको मिलेगा only 8 मेगा विक्सल का सेल्फी कैमरा मोबैल तो हमारा already booted है और यहाँ पर जो brightness है इसकी brightness भी 100% कर लेत आपको इसमें दी गई है 90 Hz का refresh rate आपको इसमें मिल जाता है touch smooth लग रहा है दोस्तों तो देख सकते हैं आप और इसमें screen to body ISO 90.3% का दिया गया है दोस्तों 167.2 mm की height 76.7 mm की width और 7.9 mm की thickness 186 gram का है smartphone 5000 ms की battery इसके अंदर लगी हुई है दोस्तों बात करते हैं इसके processor की तो 1.8 GHz का octa core processor आपको इसमें दिया गया है Unisog T612 का chipset मिलता है जो based है 12 nm के fabrication पर Mali G57 के graphic आपको इसमें दिये गए है RAM टाइप LPDDR 4X 6GB की RAM मिलती है 128 GB का storage Expendable Memory 2TB तक आप इसमें बढ़ा सकते हो storage type e MMC 5.1 का मिल जाता है इसका आंतो तो इसको धाय लाक के पार चले जाता है तो ठीक ठाक average आपको मिल जाता है Android 13 के साथ आता है ये smartphone और इसमें आपको Realme UI का version मिलेगा T edition वाला जो की एक light version होता है इसके अलावा आपको इसमें camera दिखाते है इसका 108 MP का camera आखिर कैसा है तो दोस्तो ये देखें इसका camera तो colors काफी अच्छे हैं लेकिन 108 MP वाली feeling कहीं से नहीं आ रही 108 MP का camera तब माना जाता जब इसमें आप video भी 4K में 2K में suit कर पाते हैं दोस्तो 1080p में 30 FPS का तो support यहां पर दिया गया है 60 FPS तक का नहीं दिया गया है तो कहां का ये 108 MP का camera होगा दोस्तो बेवकूप बनाने की चाले देखो company की हम बेवकूप भी बन जाते हैं दोस्तो तो 108 MP मत समझे इसको तो 13 MP का camera भी बीट कर देगा ऐसी क्लेटी इसके camera से आ रही है दोस्तो 10 गुना जूम सपोर्ट करता है यह कम से कम 20 गुना जूम सपोर्ट करना चाहिए था इतना भैंकर camera जो दिया है company ने तो 10 गुना जूम quality भी देख सकते हैं image फट रही है और क्लेटी जो है वो घट रही है color fade हो र मिलता है अगर आपको background blur चाहिए तो इसका यूज़ आप कर सकते हो 108 megapixel का camera enable करने के लिए अलग से option दिया गया इसे enable करने के बाद भी क्या फ़र पड़ा वैसा को वैसा display दिख रहा है दोस्तो camera clarity में कुछ फरक नहीं आता लेकिन यहां पर एक अंतर है 108 megapixel camera enable करने के बाद भ पेंडमा चलो सुकर है slow motion तो दिया है company ने qr code scanner भी आपको इसका मिल जाता है front camera देखते है जो 8 megapixel का है तो average ही कहोंगा में दोस्तों ज्यादा कोई खास selfie camera भी नहीं मिलता है colors भी ज्यादा कोई खास नहीं है करीब से भी देखे दोस्तों तो average camera आपको इसका मिलता है तो friends य दोस्तो personally मैं कहूंगा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए दोस्तो 12,000 रुपे आप खर्च कर रहे हैं इससे better तो 5G smartphone लेना आपके लिए सही रहेगा आप सोच रहे होंगे कि इसका look काफी बढ़िया है iPhone की जैसा दिखता है तो दोस्तों अगर design के लिए खरीदना है smartphone तो दोस्तों देखे दोस्तों इसमें Realme का खुद का जो UI है वो भी light वाला दिया है T-EDITION ज्यादा कोई खास नहीं होता दोस्तों पर कि प्रोसेसर भी आपको ज्यादा कोई खास नहीं मिलता इसमें Unisoak का T612 chipset दिया गया जो की 8-9,000 रुपे के smartphone में मिल जाता है और रही बात RAM और storage की तो दोस्तों Infinix और Techno जैसी कमपनिया आज की रेट में 8-9,000 रुपे के अंदर 8GB RAM 128GB का internal storage दे रहे है तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि यहाँ पर Realme काफी ज़्यादा storage दे रहा है नॉर्मल हो गया 128GB storage तो आज की रेट में 8-9,000 रुपे के smartphone में easily मिल जाता ह इसके दोनों बेरेंट 9-9,000 रुपे के अंदर तो आपको क्या लगता है दोस्तों क्या सही है 12,000 रुपे के अंदर यह smartphone क्या आप इसे खरीदना पासंद करोंगे आसा करता हूं मेरे जारदी की जानकारी आप सभी के जुरूर कुछ न कुछ काम आएगी जिससे एक नया smartphone परचेस करने में आपको कोई दिकत नहीं आएगी ऐसी वीडियो रेगुलर देखने के लिए हमारे चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें हम आपके लिए रेगुलर ऐसी लेटेस्ट अनबॉक्सिंग प्लस कमपैरिजन वीडियो लाते रहते हैं